C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक, कक्षा आठ।
ऑडियो बुक विज्ञान, कक्षा आठ, अध्याय आठ। कोशिका संरचना एवं प्रकार्य, पृष्ठ नब्बे से पृष्ठ निन्यानवे तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय आठ, कोशिका संरचना एवं प्रकार्य, पृष्ठ नब्बे। आप पहले ही पढ़ चुके हैं कि हमारे आसपास की वस्तुएँ या तो सजीव हैं अथवा निर्जीव। साथ ही आपको ये भी याद होगा कि सभी सजीव कुछ मूलभूत कार्य संपादित करते हैं। क्या आप इन कार्यों की सूची बना सकते हैं? विभिन्न अंगों के समूह विभिन्न कार्य करते हैं जो आपके द्वारा सूचीबद्ध किए गए हैं। इस अध्याय में आप अंगों की संरचनात्मक मूलभूत इकाई के विषय में पढ़ेंगे, जिसे कोशिका कहते हैं। कोशिकाओं की तुलना हम ईंटों से कर सकते हैं। जिस प्रकार विभिन्न ईंटों को जोड़कर भवन का निर्माण किया जाता है, उसी प्रकार विभिन्न कोशिकाएँ एक दूसरे से जुड़कर प्रत्येक सजीव के शरीर का निर्माण करती हैं। आठ दशमलव एक कोशिका की खोज। रॉबर्ट हुक ने 1665 में कॉर्क के स्लाइस का सामान्य आवर्धक यंत्र की सहायता से अध्ययन किया। कॉर्क पेड़ की छाल का एक भाग है। उन्होंने कॉर्क की पतली स्लाइस ली और उसका सूक्ष्मदर्शी की सहायता से अध्ययन किया। उन्होंने कॉर्क की स्लाइस में अनेक कोष्ठयुक्त अथवा विभाजित बक्से देखे। चित्र आठ दशमलव एक। ये बक्से मधुमक्खी के छत्ते के समान दिखाई दिए। चित्र आठ दशमलव एक। इस चित्र में रॉबर्ट हुक द्वारा देखी गई कॉर्क की कोशिकाएँ दिखाई गई हैं। उन्होंने ये भी देखा कि एक कोष्ठ अथवा बॉक्स दूसरे से एक दीवार अथवा विभाजन पट्टी द्वारा अलग है। हुक ने प्रत्येक कोष्ठ को कोशिका का नाम दिया। हुक द्वारा देखी गई ये बक्सेनुमा संरचनाएँ वास्तव में मृत कोशिकाएँ थीं।
सजीवों की जीवित कोशिकाओं को संवर्धित सूक्ष्मदर्शी की खोज के बाद ही देखा जा सका। रॉबर्ट हुक के प्रेक्षण के लगभग 150 वर्षों बाद तक भी कोशिका के विषय में बहुत कम जानकारी थी। आज हमें कोशिका की संरचना एवं कार्यों के विषय में बहुत अधिक जानकारी है। ये अधिक आवर्धन क्षमता वाले संवर्धित सूक्ष्मदर्शी एवं अन्य तकनीक द्वारा ही संभव हो सका है। आठ दशमलव दो कोशिका। भवन के लिए ईंट एवं सजीवों में कोशिका दोनों ही मूलभूत संरचनात्मक इकाई हैं। चित्र आठ दशमलव दो ए व बी। यद्यपि भवन निर्माण में एक समान ईंटों का प्रयोग होता है, परंतु उनकी आकृति, डिज़ाइन एवं साइज़ अलग-अलग होते हैं। इसी प्रकार सजीव जगत के जीव एक दूसरे से भिन्न होते हुए भी कोशिकाओं के बने होते हैं। निर्जीव ईंट की अपेक्षा सजीवों की कोशिकाओं की संरचना अधिक जटिल होती है। पहेली ने पूछा, मुर्गी का अंडा आसानी से दिखाई दे जाता है, क्या ये एकल कोशिका है अथवा कोशिकाओं का एक समूह? पृष्ठ इक्यानवे। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर चित्र आठ दशमलव दो दिखाया गया है। चित्र आठ दशमलव दो ए। ये ईंट की दीवार है। चित्र आठ दशमलव दो बी। ये प्याज की झिल्ली का चित्र है। मुर्गी का अंडा एक एकल कोशिका है तथा आकार में बड़ा होने के कारण इसे नग्न आँखों से भी देखा जा सकता है। आठ दशमलव तीन। सजीवों में कोशिका की संख्या, आकृति एवं साइज़ में विभिन्नता होती है। वैज्ञानिक किस प्रकार सजीव कोशिकाओं का प्रेक्षण एवं अध्ययन करते हैं? वो सूक्ष्मदर्शी का उपयोग करते हैं जिसकी सहायता से वस्तु के आवर्धित प्रतिबिंब का अध्ययन किया जा सकता है। कोशिका की संरचना का विस्तृत अध्ययन करने के लिए अभिरंजक का उपयोग किया जाता है। पृथ्वी पर लाखों जीव हैं। वो आकृति एवं साइज़ में भिन्न हैं। उनके अंगों की आकृति, साइज़ एवं कोशिकाओं की संख्या में भी भिन्नता होती है। आइए इनमें से कुछ का अध्ययन करें।
कोशिकाओं की संख्या। क्या आप किसी लंबे वृक्ष अथवा हाथी जैसे विशाल जंतु के शरीर में पाई जाने वाली कोशिकाओं की संख्या का अनुमान लगा सकते हैं? ये संख्या अरबों खरबों में हो सकती है। मनुष्य के शरीर में कई खरब कोशिकाएँ पाई जाती हैं जो आकृति एवं साइज़ में भिन्न होती हैं। कोशिकाओं के विभिन्न समूह अनेक प्रकार के कार्य करते हैं। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे नीचे पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। एक अरब में एक सौ करोड़ होते हैं। एक करोड़ में एक सौ लाख होते हैं। वो जीव जिनका शरीर एक से अधिक कोशिकाओं का बना होता है, बहुकोशिक, यानी मल्टी सेल्यूलर मल्टी जो बराबर है अनेक के और सेल्यूलर जो बराबर है कोशिका के कहलाते हैं। छोटे जीवों में कोशिकाओं की कम संख्या उनके क्रियाकलापों को किसी प्रकार प्रभावित नहीं करती। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि अरबों कोशिकाओं वाले जीवों के जीवन का प्रारंभ एक कोशिका से ही होता है, जो एक निषेचित अंडा है। निषेचित अंडा गुणन करता है तथा वृद्धि एवं परिवर्धन के साथ कोशिकाओं की संख्या बढ़ती जाती है। चित्र आठ दशमलव तीन ए एवं बी को देखिए। दोनों जीव एकल कोशिका के बने हैं। एक कोशिका वाले जीवों को एक कोशिक, यूनिसेल्युलर, यूनि बराबर है एक, सेल्युलर बराबर है कोशिका के, तो इन्हें एक कोशिक जीव कहते हैं। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र आठ दशमलव तीन दिखाया गया है। चित्र आठ दशमलव तीन ए ये अमीबा का चित्र है। चित्र आठ दशमलव तीन बी ये पैरामीशियम का चित्र है। पृष्ठ बानवे। एक कोशिक जीव भी वो सभी आवश्यक क्रियाएँ करता है जो बहुकोशिक जीवों द्वारा की जाती हैं। एक कोशिक जीव जैसे कि अमीबा भोजन का अंतर्ग्रहण करता है तथा पचाता है और श्वसन, उत्सर्जन, वृद्धि एवं प्रजनन भी करता है।
बहुकोशिक जीवों में ये सभी कार्य विशिष्ट कोशिकाओं के समूह द्वारा संपादित किए जाते हैं। कोशिकाओं का ये समूह ऊतक का निर्माण करते हैं तथा विभिन्न ऊतक अंगों का निर्माण करते हैं। क्रियाकलाप आठ दशमलव एक। अध्यापक अमीबा एवं पैरामीशियम की स्थायी स्लाइड सूक्ष्मदर्शी यंत्र से दिखा सकते हैं। इसके अतिरिक्त अध्यापक तालाब से जल एकत्र करके स्लाइड बनाकर उस जल में उपस्थित जीवों को दिखा सकते हैं। कोशिका की आकृति, चित्र आठ दशमलव तीन ए को देखिए। चित्र में दर्शाए गए अमीबा की आकृति को आप किस प्रकार परिभाषित करेंगे? आप कह सकते हैं कि इसकी आकृति अनियमित है। वास्तव में अमीबा की कोई सुनिश्चित आकृति नहीं होती। यह अपनी आकृति बदलता रहता है। इसके मुख्य शरीर से बाहर की ओर परिवर्ती लंबाई के प्रवर्ध उभरते हुए दिखाई देते हैं। इन्हें पादाभ कहते हैं। जैसा कि आप कक्षा सात में पढ़ चुके हैं। ये प्रवर्ध अमीबा की गति के समय अथवा भोजन का अधिग्रहण करते समय बनते एवं बिगड़ते रहते हैं। पहेली ने पूछा, अपनी आकृति बदलने से अमीबा को क्या लाभ होता है? बूझो ने कहा, अमीबा की बदलती हुई आकृति पादाभ के बनने के कारण होती है, जो उसे गति प्रदान करने एवं भोजन ग्रहण करने में सहायता करता है। मनुष्य के रक्त में पाई जाने वाली श्वेत रक्त कोशिकाएँ डब्ल्यूबीसी भी एक कोशिकीय संरचना का उदाहरण है जो अपनी आकृति बदल सकती हैं। डब्ल्यूबीसी एक कोशिका है, जबकि अमीबा एक पूर्ण विकसित जीव है जिसका स्वतंत्र अस्तित्व है। आपके विचार में उन जीवों में कोशिकाओं की आकृति कैसी होगी जिनमें लाखों कोशिकाएँ होती हैं? चित्र आठ दशमलव चार ए, बी, सी में मानव की विभिन्न प्रकार की कोशिकाएँ, जैसे कि रक्त, पेशी एवं तंत्रिका कोशिका दिखाई गई हैं। ये विभिन्न आकृतियाँ उनके विशिष्ट कार्यों से संबंधित हैं। कोशिकाएँ सामान्यतः।
गोलीय, चपटी, गोल अथवा लंबी, चित्र आठ दशमलव चार ए होती हैं। कुछ कोशिकाएँ लंबी होती हैं, जिनके दोनों सिरे नुकीले होते हैं। इनका आकार तुर्करूप होता है। चित्र आठ दशमलव चार बी। कभी-कभी कोशिकाएँ बहुत लंबी होती हैं। कुछ कोशिकाएँ शाखान्वित होती हैं, जैसे तंत्रिका कोशिका, चित्र आठ दशमलव चार सी। तंत्रिका कोशिका संदेश प्राप्त कर उनका स्थानांतरण करती हैं, जिसके द्वारा ये शरीर में नियंत्रण एवं समन्वय का कार्य करती हैं। चित्र आठ दशमलव चार। ए। ये गोलाकार रक्त कोशिकाएँ हैं। चित्र आठ दशमलव चार बी। ये तुर्क रूपी पेशी कोशिका है। चित्र आठ दशमलव चार सी। ये लंबी शाखान्वित तंत्रिका कोशिका है। पृष्ठ तिरानवे। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि कोशिका का कौन सा भाग इसे आकृति प्रदान करता है? कोशिका के विभिन्न संघटक एक झिल्ली द्वारा परिबद्ध होते हैं। ये झिल्ली पौधों एवं जंतुओं की कोशिका को आकृति प्रदान करती है। पादप कोशिका में एक अतिरिक्त आवरण होता है, जिसे कोशिका भित्ति कहते हैं। ये कोशिकाओं को आकार एवं दृढ़ता प्रदान करती है। चित्र आठ दशमलव सात। जीवाणु कोशिका में भी कोशिका भित्ति पाई जाती है। कोशिका का साइज़। सजीवों में कोशिका का साइज़ एक मीटर का दस लाखवें भाग माइक्रोमीटर अथवा माइक्रोन के बराबर छोटा हो सकता है अथवा कुछ सेंटीमीटर लंबा भी। परंतु अधिकतर कोशिकाएँ अति सूक्ष्मदर्शीय होती हैं एवं नग्न आँखों से दिखाई नहीं देती। उन्हें सूक्ष्मदर्शी द्वारा बड़ा अथवा आवर्धित करना आवश्यक है। सबसे छोटी कोशिका का साइज़ शून्य दशमलव एक से शून्य दशमलव पाँच माइक्रोमीटर है, जो कि जीवाणु कोशिका है। सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा है, जिसका साइज़ 170 mm गुणा 130 mm होता है।
क्रियाकलाप आठ दशमलव दो। मुर्गी का एक अंडा उबालिए, उसका छिलका अलग करिए। आप क्या देखते हैं? एक सफ़ेद पदार्थ केंद्र के पीले भाग को घेरे हुए है। सफ़ेद भाग एल्ब्यूमिन है, जो उबालने पर ठोस में परिवर्तित हो गया। पीला भाग योक है। ये एक एकल कोशिका का भाग है। आप इसे आवर्धक उपकरण के बिना भी देख सकते हैं। पहेली ने पूछा, क्या हाथी की कोशिकाएँ चूहे की कोशिकाओं से बड़ी होती हैं? किसी कोशिका के साइज़ का संबंध किसी पौधे अथवा जंतु के साइज़ से नहीं होता। ऐसा बिल्कुल भी आवश्यक नहीं है कि हाथी की कोशिकाएँ चूहे की कोशिकाओं से बहुत अधिक बड़ी हों। कोशिका के साइज़ का संबंध उसके प्रकार्य से है। उदाहरण के लिए तंत्रिका कोशिकाएँ हाथी एवं चूहे दोनों में ही लंबी एवं शाखान्वित होती हैं। वो संदेश के स्थानांतरण का कार्य करती हैं। आठ दशमलव चार, Koshika Sanrachna Evam Prakarya. आप पढ़ चुके हैं कि प्रत्येक जीव के अनेक अंग होते हैं। आप कक्षा सात में पाचन अंगों के विषय में पढ़ चुके हैं जो सम्मिलित रूप से पाचन तंत्र बनाते हैं। किसी तंत्र में प्रत्येक अंग अलग-अलग प्रकार्य करता है, जैसे पाचन, स्वांगीकरण तथा अवशोषण। इसी प्रकार विभिन्न पादप अंग भी विशिष्ट या विशेष प्रकार्य करते हैं। उदाहरण के लिए जड़ जल एवं खनिजों के अवशोषण में सहायता करती है। आपने कक्षा सात में पढ़ा है कि पत्तियाँ भोजन के संश्लेषण का कार्य करती हैं। प्रत्येक अंग पुनः छोटे भागों से बना होता है जिसे ऊतक कहते हैं। ऊतक एक समान कोशिकाओं का वो समूह है जो एक विशिष्ट प्रकार्य करता है। पहेली को समझ में आ गया कि अंग ऊतक के बने होते हैं और ऊतक कोशिकाओं से बने होते हैं। सजीव की संरचनात्मक इकाई कोशिका है। आठ दशमलव पाँच, कोशिका के भाग। कोशिका झिल्ली। कोशिका के मूल घटक हैं कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य एवं केंद्रक। चित्र आठ दशमलव सात। कोशिका द्रव्य एवं केंद्रक कोशिका झिल्ली के अंदर परिबद्ध होते हैं। कोशिका झिल्ली एक कोशिका को दूसरी कोशिका एवं घेरे हुए माध्यम से अलग करती है।
कोशिका झिल्ली, जिसे प्लाज्मा झिल्ली भी कहते हैं, सरंध्र होती है तथा विभिन्न पदार्थों के कोशिका में आवागमन का नियमन करती है। पृष्ठ चौरानवे। क्रियाकलाप आठ दशमलव तीन। किसी कोशिका के मूल संघटकों का प्रेक्षण करने के लिए एक प्याज लीजिए। ऊपर की सूखी गुलाबी परत यानी आवरण को हटा दीजिए। आप इसे प्याज की सफ़ेद मांसल परत से चिमटी की सहायता से अथवा अपने हाथ द्वारा भी अलग कर सकते हैं। आप प्याज को तोड़कर भी इसकी पतली झिल्ली को अलग कर सकते हैं। प्याज की झिल्ली का एक छोटा टुकड़ा कांच की स्लाइड पर जल की बूंद में रखिए। पतली झिल्ली को ब्लेड या चिमटी की सहायता से छोटे टुकड़ों में काटा जा सकता है। इस पर मिथाइलिन ब्लू की एक बूंद डालकर कवर स्लिप रखिए। कवर स्लिप रखते समय इस बात का ध्यान रखिए कि कवर स्लिप के अंदर वायु के बुलबुले न हों। सूक्ष्मदर्शी के नीचे स्लाइड का प्रेक्षण कीजिए। इसका आरेख बनाकर नामांकित कीजिए। आप इसकी तुलना चित्र आठ दशमलव पाँच से कर सकते हैं। प्याज की कोशिका की सीमा कोशिका झिल्ली द्वारा परिबद्ध होती है, जो एक ओर दृढ़ आवरण द्वारा आबद्ध होती है, जिसे कोशिका भित्ति कहते हैं। कोशिका के केंद्र में घनी एवं गोलाकार संरचना होती है, जिसे केंद्रक कहते हैं। केंद्रक एवं कोशिका झिल्ली के मध्य एक जेली के समान पदार्थ होता है, जिसे कोशिका द्रव्य कहते हैं। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र आठ दशमलव पाँच दिखाया गया है। इस चित्र में प्याज की झिल्ली की कोशिकाएँ दिखाई गई हैं और उन कोशिकाओं में केंद्रक व कोशिका द्रव्य दिखाए गए हैं। बूझो ने कहा, मैं जानना चाहता हूँ कि पौधों को कोशिका भित्ति की आवश्यकता क्यों होती है? हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि कोशिका झिल्ली कोशिका को आकार प्रदान करती है। पौधों में कोशिका झिल्ली के अतिरिक्त एक बाहरी मोटी परत होती है, जिसे कोशिका भित्ति कहते हैं। कोशिका झिल्ली को आबद्ध करने वाली ये अतिरिक्त संरचना पौधों की कोशिकाओं की सुरक्षा के लिए आवश्यक है। पादप कोशिकाओं को ताप में परिवर्तन, तीव्र गति से चलने वाली वायु, वायुमंडलीय नमी इत्यादि विभिन्न परिवर्तनों से सुरक्षा की आवश्यकता होती है। वो इन परिवर्तनों से प्रभावित है क्योंकि वे चल नहीं सकते।
कोशिकाओं का प्रेक्षण ट्रॉडेस्केंशिया, इलोडिया अथवा रोइयो की पत्ती की झिल्ली में किया जा सकता है। आप इनकी स्लाइड भी उसी प्रकार बना सकते हैं जिस प्रकार प्याज की झिल्ली की स्लाइड बनाई थी। पहेली ने बूझो से पूछा कि क्या वो जंतु कोशिका का भी प्रेक्षण कर सकता है। क्रियाकलाप आठ दशमलव चार। एक स्वच्छ दांत खोदनी, यानी टूथपिक अथवा माचिस की तीली, जिसका मसाले वाला सिरा तोड़कर हटा दिया गया हो, लीजिए। इनकी सहायता से गाल की आंतरिक परत को धीरे से खुरचिए, यानी स्क्रैप कीजिए। इसे कांच की स्लाइड पर रखे पानी में रखिए। इसमें आयोडीन विलयन की एक बूंद डालकर इस पर कवर स्लिप रखिए। आयोडीन विलयन के स्थान पर आप मिथाइलिन ब्लू की एक दो बूंद डाल सकते हैं। सूक्ष्मदर्शी के नीचे इसका प्रेक्षण कीजिए। आपको खुरची हुई परत में अनेक कोशिकाएँ दिखाई देंगी। चित्र आठ दशमलव छह। आप कोशिका भित्ति, कोशिका द्रव्य एवं केंद्रक को पहचान सकते हैं। जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति अनुपस्थित होती है। पृष्ठ पिचानवे। इस पृष्ठ में बाईं ओर ऊपर चित्र आठ दशमलव छह दिखाया गया है। ये मनुष्य के गाल यानी कपोल की कोशिकाओं का चित्र है। इसमें केंद्रक झिल्ली, कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य व केंद्रक दिखाए गए हैं। कोशिका द्रव्य ये एक जेली जैसा पदार्थ है जो कोशिका झिल्ली एवं केंद्रक के बीच में पाया जाता है। कोशिका के अन्य संघटक अथवा कोशिकांग कोशिका द्रव्य में ही पाए जाते हैं। ये हैं माइटोकॉन्ड्रिया, गाल्जिकाय, राइबोसोम इत्यादि। आप इनके विषय में अगली कक्षाओं में पढ़ेंगे। केंद्रक सजीव कोशिका का ये एक महत्वपूर्ण संघटक है। सामान्यतः ये गोलाकार होता है तथा कोशिका के मध्य भाग में स्थित होता है। इसे सरलतापूर्वक अभिरंजित करके सूक्ष्मदर्शी के नीचे आसानी से देखा जा सकता है। केंद्रक कोशिका द्रव्य से एक झिल्ली द्वारा अलग रहता है, जिसे केंद्रक झिल्ली अथवा केंद्रकावरण कहते हैं।
ये झिल्ली भी सरंध्र होती है तथा कोशिका द्रव्य एवं केंद्रक के बीच पदार्थों के आवागमन को नियंत्रित करती है। उच्च आवर्धन क्षमता वाले सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखने पर हमें केंद्रक में एक छोटी सघन संरचना दिखाई देती है। इसे केंद्रिका अथवा न्यूक्लियोस कहते हैं। इसके अतिरिक्त केंद्रक में धागे के समान संरचनाएँ भी होती हैं जो क्रोमोसोम अथवा गुणसूत्र कहलाते हैं। ये जीन के धारक हैं तथा आनुवंशिक गुणों अथवा लक्षणों को जनक से अगली पीढ़ी में स्थानांतरित करते हैं। गुणसूत्र कोशिका विभाजन के समय ही दिखाई देते हैं। इस पृष्ठ में ऊपर पीले रंग के बक्से में जीन के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। जीन सजीव में आनुवंशिक की इकाई है। ये जनक से संतति को आनुवंशिक लक्षण के स्थानांतरण का नियंत्रण करते हैं। इसका अर्थ है कि आपके माता-पिता के कुछ लक्षण उनसे आपको प्राप्त हुए हैं। यदि आपके पिताजी की आँख भूरी है तो संभव है कि आपकी आँख भी भूरी है। यदि आपकी माताजी के घुंघराले बाल हैं तो हो सकता है आपके बाल भी घुंघराले हों। परंतु जनक प्राप्त विभिन्न जीन के संयुक्त होने के परिणाम स्वरूप लक्षण भिन्न भी हो सकते हैं। वंशानुगत अथवा आनुवांशिक गुणों के अतिरिक्त केंद्रक कोशिका के क्रियाकलापों का भी नियंत्रण करता है। सजीव कोशिका के समग्र संघटक को जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म के नाम से जाना जाता है। इसमें कोशिका द्रव्य और केंद्रिका द्रव्य दोनों सम्मिलित होते हैं। जीव द्रव्य कोशिका का जीवित पदार्थ कहलाता है। पहेली जानना चाहती है कि क्या पौधों, जंतु और जीवाणु की कोशिका में केंद्रक की संरचना एक समान होती है। इस पृष्ठ पर नीचे पीले रंग के बक्से में जीवाणु कोशिका के संदर्भ में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। जीवाणु कोशिका का केंद्रक बहुकोशिक जीवों के केंद्रक के समान सुसंगठित नहीं होता। इसमें केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित होती है। ऐसी कोशिकाएँ जिनमें केंद्रक पदार्थ केंद्रक झिल्ली के बिना होता है, प्रोकैरियोटिक कोशिका कहलाती है।
इस प्रकार की कोशिकाओं वाले जीव प्रोकैरियोट्स कहलाते हैं। जीवाणु और नीले हरे शैवाल इसके उदाहरण हैं। प्याज की झिल्ली एवं गाल की कोशिकाओं जैसी कोशिकाओं में झिल्ली युक्त सुसंगठित केंद्रक पाया जाता है। ये यूकैरियोटिक कोशिका कहलाती हैं। ऐसी कोशिकाओं वाले जीव यूकैरियोट्स कहलाते हैं। पृष्ठ छियानवे। प्याज की झिल्ली की कोशिकाओं का प्रेक्षण करते समय क्या आपने कोशिका द्रव्य के बीच खाली अथवा दिखने वाली संरचनाओं पर ध्यान दिया? इन्हें रिक्तिका कहते हैं। ये मात्र एक एवं बड़ी हो सकती है, जैसे कि प्याज की झिल्ली की कोशिका में दिखाई देती है। गाल कोशिका में अनेक छोटी-छोटी रिक्तिकाएँ होती हैं। बड़ी रिक्तिकाएँ आमतौर पर पौधों की कोशिकाओं में पाई जाती हैं। जंतुओं में ये रिक्तिकाएँ बहुत छोटी होती हैं। ट्राडेस्केंशिया पत्ती की कोशिकाओं में आपने अनेक छोटी रंगीन संरचनाएँ देखी होंगी। वे पत्ती की कोशिकाओं के कोशिका द्रव्य में छितरी रहती हैं। इन्हें प्लास्टिड कहते हैं। ये विभिन्न रंगों के होते हैं। इनमें से कुछ में हरा रंजक उपस्थित होता है, जिसे क्लोरोफिल कहते हैं। हरे रंग के प्लास्टिड्स को क्लोरोप्लास्ट अथवा हरी तलवक कहते हैं। वे पत्तियों को हरा रंग प्रदान करते हैं। आपको याद होगा कि पत्तियों के क्लोरोप्लास्ट में उपस्थित क्लोरोफिल प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है। आठ दशमलव छह, पादप एवं जंतु कोशिका की तुलना। यदि आप पिछले क्रियाकलाप आठ दशमलव तीन एवं आठ दशमलव चार को याद करें तो उसके आधार पर आप पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका की संरचना की तुलना कर सकते हैं। चित्र आठ दशमलव सात ए व बी का ध्यानपूर्वक प्रेक्षण कीजिए। आइए पादप एवं जंतु कोशिका की समानताओं और अंतर को सूचीबद्ध करें। सारणी आठ दशमलव एक में केवल कुछ ही लक्षणों का उल्लेख किया गया है। आप और लक्षणों का उल्लेख कर सकते हैं। चित्र आठ दशमलव सात ए ये पादप कोशिका का चित्र है। इसमें कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली व हरित लवक यानी प्लास्टिड दिखाया गया है। इसके अलावा कोशिका द्रव्य, केंद्रक, रिक्तिका व कोशिका झिल्ली भी दिखाए गए हैं। चित्र आठ दशमलव सात बी ये जंतु कोशिका का चित्र है। इसमें कोशिका द्रव्य, केंद्रक, रिक्तिका व कोशिका झिल्ली दिखाए गए हैं। सारणी आठ दशमलव एक पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका की तुलना। इस सारणी में चार मुख्य शीर्षक हैं। क्रम संख्या, कोशिका का भाग, पादप कोशिका व जंतु कोशिका। क्रम संख्या एक, कोशिका झिल्ली, पादप कोशिका उपस्थित, जंतु कोशिका उपस्थित। क्रम संख्या दो, कोशिका भित्ति, पादप कोशिका उपस्थित, जंतु कोशिका अनुपस्थित। क्रम संख्या तीन, केंद्रक। क्रम संख्या चार, केंद्रक झिल्ली। क्रम संख्या पाँच, कोशिका द्रव्य। क्रम संख्या छह, प्लास्टिड। क्रम संख्या सात, रिक्तिकाएँ। क्रम संख्या तीन से क्रम संख्या सात तक पादप कोशिका व जंतु कोशिका शीर्षक के अंतर्गत खाली बक्से दिखाए गए हैं। पृष्ठ सत्तानवे। प्रमुख शब्द, कोशिका कोशिका झिल्ली, कोशिका भित्ति, हरित लवक, क्लोरोप्लास्ट, गुणसूत्र, कोशिका द्रव्य, यूकैरियोट, जीन, बहुकोशिक, केंद्रक झिल्ली, केंद्रिका, न्यूक्लियस, केंद्रक, अंग, कोशिकांग, प्लाज्मा झिल्ली, प्लास्टिड, प्रोकैरियोट, पादाभ, ऊतक, एक कोशिक, रिक्तिका, श्वेत रक्त कोशिका डब्ल्यूबीसी। आपने क्या सीखा? अधिकतर जीवों में छोटी संरचनाएँ दिखाई देती हैं, जिन्हें अंग कहते हैं। सभी अंग और भी छोटे भागों से बने हैं। किसी जीव की सूक्ष्मतम जीवित रचना को कोशिका कहते हैं।
सर्वप्रथम कॉर्क की कोशिकाओं की खोज रॉबर्ट हुक ने 1665 में की। कोशिकाओं की विविध आकृतियाँ एवं साइज़ परिलक्षित होते हैं। विभिन्न जीवों में कोशिकाओं की संख्या भी विविध है। कुछ कोशिकाएँ बहुत बड़ी हैं जिन्हें नग्न आँखों से देखा जा सकता है। उदाहरण, मुर्गी का अंडा। कुछ जीव मात्र एक कोशिका के एवं अन्य जीव अनेक कोशिकाओं के बने होते हैं। एक कोशिक जीवों में एकल कोशिका ही वे सभी मूलभूत प्रकार्य करती हैं, जो बहुकोशिक जीवों में विशिष्ट कोशिकाओं के समूह द्वारा संपादित की जाती हैं। कोशिका के तीन मुख्य भाग हैं। एक, कोशिका झिल्ली। दो, कोशिका द्रव्य, जिसमें छोटी-छोटी संरचनाएँ पाई जाती हैं, एवं तीन, केंद्रक। केंद्रक और कोशिका द्रव्य को केंद्रक झिल्ली अलग करती है। कोशिका जिसमें सुसंगठित केंद्रक नहीं होता, अर्थात केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित होती है, वो प्रोकैरियोटिक कोशिका कहलाती है। पादप कोशिका जंतु कोशिका से भिन्न है क्योंकि इसमें कोशिका झिल्ली के बाहर कोशिका भित्ति होती है। रंगीन संरचनाएँ जिन्हें प्लास्टिड कहते हैं, केवल पादप कोशिका में ही पाई जाती हैं। हरे प्लास्टिड्स जिनमें क्लोरोफिल पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट कहलाते हैं। पादप कोशिका में एक बड़ी केंद्रीय रिक्तिका होती है, जबकि जंतु कोशिका में अनेक छोटी-छोटी रिक्तिकाएँ होती हैं। पृष्ठ अट्ठानवे। अभ्यास एक। ये कथन सत्य टी है अथवा असत्य एफ। क। एक कोशिक जीव में एक ही कोशिका होती है। ट्रू और फॉल्स। ख। पेशी कोशिका शाखान्वित होती हैं। टी या एफ। ग। किसी जीव की मूल संरचना अंग है। टी या एफ। घ। अमीबा की आकृति अनियमित होती है। टी या एफ। दो। मानव तंत्रिका कोशिका का रेखाचित्र बनाइए। तंत्रिका कोशिकाओं द्वारा क्या कार्य किया जाता है? तीन। इन पर संक्षिप्त नोट लिखिए। क। कोशिका द्रव्य। ख। कोशिका का केंद्रक। चार। कोशिका के किस भाग में कोशिकांग पाए जाते हैं?
पाँच, पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका के रेखा चित्र बनाकर उनमें तीन अंतर लिखिए। छह, यूकैरियोट्स तथा प्रोकैरियोट्स में अंतर लिखिए। सात, कोशिका में क्रोमोसोम अथवा गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं, उनका कार्य बताइए। आठ, सजीवों में कोशिका मूलभूत संरचनात्मक इकाई है, समझाइए। नौ, बताइए कि क्लोरोप्लास्ट अथवा हरित लवक केवल पादप कोशिकाओं में ही क्यों पाए जाते हैं? बाईं से दाईं ओर। चार, ये कोशिका द्रव्य से एक झिल्ली द्वारा अलग होता है। तीन, कोशिका द्रव्य के बीच रिक्त स्थान। एक, सजीवों की मूलभूत संरचनात्मक इकाई। ऊपर से नीचे की ओर। दो, ये प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है। एक, कोशिका झिल्ली और केंद्रिका झिल्ली के बीच का पदार्थ। पृष्ठ निन्यानवे। विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप एवं परियोजनाएँ। एक, अपने विद्यालय अथवा निकट के विद्यालय की सीनियर सेकेंडरी विज्ञान प्रयोगशाला में जाइए। सूक्ष्मदर्शी की कार्यविधि के विषय में जानकारी प्राप्त कीजिए। ये भी देखिए कि सूक्ष्मदर्शी के नीचे स्लाइड का प्रेक्षण किस प्रकार करते हैं। दो, अपने विद्यालय अथवा निकट के जीव विज्ञान के सीनियर अध्यापक से चर्चा कीजिए। पता लगाइए कि क्या कुछ व्याधियाँ माता-पिता यानी जनक से उनकी संतति में स्थानांतरित होती हैं। पता लगाइए कि ये व्याधियाँ किस प्रकार संवहित होती हैं और क्या इनका उपचार किया जा सकता है। इस जानकारी को प्राप्त करने के लिए आप किसी चिकित्सक से भी चर्चा कर सकते हैं। तीन, अपने क्षेत्र के कृषि विस्तरण केंद्र का भ्रमण कीजिए। आनुवांशिक रूप से रूपांतरित जीएम फ़सलों के विषय में जानकारी प्राप्त कीजिए। इस विषय पर अपनी कक्षा के लिए एक संक्षिप्त भाषण तैयार कीजिए। चार, किसी कृषि विशेषज्ञ से बीटी कपास यानी बीटी कॉटन के विषय में जानकारी प्राप्त कीजिए। उसके लाभ और हानि के बारे में एक संक्षिप्त लेख लिखें। क्या आप जानते हैं, हमारी त्वचा के बाह्य स्तर में पाई जाने वाली कोशिकाएँ मृत होती हैं? एक सामान्य वयस्क में लगभग दो किलोग्राम मृत त्वचा होती है।
प्रतिदिन त्वचा की लाखों मृत कोशिकाओं का क्षय होता रहता है। हर बार जब अपनी उंगली से मेज की धूल को साफ़ करते हैं तो पुरानी त्वचा का बहुत भाग क्षयित हो जाता है। इसी के साथ 18 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय 8 यहाँ समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोछड़।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग अमित कुमार, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.